अमेरिका में पढ़ रहे विदेशी छात्रों पर अपने देश वापस लौटने का खतरा पैदा हो गया है। अमेरिका की इमिग्रेशन एंड कस्टम एजेंसी ने कहा है कि जिन विश्वविद्यालयों में online classes चल रही हैं, अब उन्हें अमेरिका में रहने की इजाज़त नहीं होगी। अगर online classes के बावजूद विदेशी छात्र अमेरिका में रहते पाए गए तो उन्हें डिपोर्ट कर दिया जाएगा। अमेरिका की इमिग्रेशन एंड कस्टम्स एनफोर्समेंट ने अपने बयान में कहा, अमेरिका उन छात्रों के लिए वीज़ा जारी नहीं करेगा जिनके कोर्स या ट्रेनिंग प्रोग्राम पूरी तरह ऑनलाइन हो गए हैं। यूएस कस्टम्स और बॉर्डर प्रोटेक्शन ऐसे छात्रों को अमेरिका में घुसने भी नहीं देगा। अभी तक ये साफ नहीं है कि अमेरिका की प्रवासन एजेंसी के इस फैसले से कितने हजार छात्र प्रभावित होंगे, लेकिन इनकी संख्या लाखों में है। सबसे ज्यादा चीनी और भारतीय छात्र प्रभावित होंगे क्योंकि अमेरिकी विश्वविद्यालयों में इनकी संख्या सबसे ज्यादा है। ओपन डोर्स की 2019 की रिपोर्ट के मुताबिक अकादमिक सत्र 2017-18 में सबसे ज्यादा चीन के तीन लाख उनहत्तर हजार पाँच सौ अड़तालीस चीनी छात्रों ने दाखिला लिया था। दूसरे नंबर पर भारतीय थे जिनकी संख्या दो लाख दो हजार चौदह थी। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट लैरी बकाऊ ने इस फैसले को परेशान करने वाला बताया। उन्होंने कहा कि हार्वर्ड समेत तमाम विश्वविद्यालयों ने online classes का इंतजाम छात्रों के स्वास्थ्य और वैश्विक महामारी की चुनौती को ध्यान में रखकर किया था, मगर अमेरिका की प्रवासन एजेंसी के चलते online classes की व्यवस्था ही सवालों के घेरे में आ गई है। वॉशिंगटन डीसी स्थित think tank migration policy institute के मुताबिक इस फैसले का असर तकरीबन 12 लाख विदेशी छात्रों पर पड़ेगा, जिन्होंने साल 2018 में अमेरिका के 8,700 शिक्षण संस्थानों में दाखिला लिया था। Bureau report, GoNews.